HELLO STUDENTS, फिर से हो चुकी है एक न्यू एंट्री हमारे एक नए क्वेश्चन के साथ। Exercise 7.1 question number 3 discuss करेंगे आज हम। AD and BC are equal perpendicular to a line. Okay, AD, AD का है भाई, एडी और बीसी का है, ये, ये दोनों इक्वल परपेंडिकुलर, मतलब इक्वल भी है परपेंडिकुलर दोनों चीजें हैं, ठीक है। लाइन सेगमेंट एबी के ऊपर के शो करना है सीडी जो है वो बाइसेक्ट करता है एबी को। ये बाइसेक्ट करने का मतलब क्या है आपके पास, ये बाइसेक्ट करने का मतलब है, है CD bisect AB, AB को बाइसेक्ट करता है, इसका मतलब ये वाला पार्ट इस वाले पार्ट के इक्वल होना चाहिए। हाँ सर, ये आपको प्रूफ करना है। इसका मतलब दो ट्राइंगल के अंदर है दोनों पार्ट, तो आपको दोनों ट्राइंगल लेने होंगे। तो जैसे कि मैं कह रहा हूँ आपसे इन ट्राइंगल, पहले मैं इसका नाम लिख रहा हूँ सीबीओ, फिर मैं इसका नाम लिख रहा हूँ एंड ट्राइंगल डीएओ। ध्यान रखना यहाँ आप कैसे भी नेमिंग लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। कॉन्ग्रुएंट चीज जब लिखते हैं तब इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ देखो, इस वाले ट्राइंगल का बीसी साइड और इस वाले ट्राइंगल का ए डी साइड इक्वल है क्या? हाँ सर इक्वल तो है, 90 गिवन है ये। इस वाले ट्राइंगल का एक एंगल, हाँ इस वाले ट्राइंगल का ये angle C B O, C B O किसके इक्वल है? डी ए ओ के। क्यों सर? 90 डिग्री है, ठीक है सर। ये वर्टिकली ऑपोजिट से इक्वल है भाई, ये लाइन क्रॉस करके जा रही है यहाँ तक, तो ऑब्वियसली तो वर्टिकली ऑपोजिट होंगे। इस वाले एंगल के लिए सी ओ बी, चाहो तो सी ओ बी लिखो चाहे बी ओ सी लिखो, एक ही बात है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है ना। ए ओ बी ये होंगे आपके पास वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स। आप इसको वी ओ ए करके भी लिख सकते हो, स्कूल्स में इसी तरह लिखवाते हैं ना शॉर्ट फॉर्म में। अब आप देखो एंगल एंगल साइड, बात खत्म। अब आप कह सकते हो, अब नेमिंग लिखो, नेमिंग इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ नेमिंग दे नहीं रखी है तो यहाँ आपको बनानी पड़ेगी नेमिंग। कैसे बनाऊंगा देखो, मैंने यहाँ लिखा अपनी मर्जी से सीबीओ नाम लिखा मैंने, क्या लिखा? पहले तो इसमें प्रॉपर्टी लगेगी एंगल एंगल साइड। तो देखो इस ट्राइंगल का एंगल, इस ट्राइंगल का एंगल और इसकी साइड, फिर यहाँ पे एंगल एंगल साइड, ऐसे तो होता है, दो एंगल कंटिन्यू होते हैं उसके बाद एक साइड होती है, तो उस कंडीशन में हम ए ए एस रूल कह देते हैं, ठीक है सर। नेम देखो C B O, C B O. अब आप गौर करोगे ये जो सी बी साइड है ये इसके ओ ए के इक्वल है क्या? हाँ सर इक्वल है। अब ये ओ ए लिखूं कि ए ओ लिखूं, कंफ्यूजन हो गया। हाँ सर वो तो गया। अब इंपॉर्टेंट चीज देखो, बीच में बी आ रहा है, हाँ सर बीच में बी आ रहा है, बी नाइनटी था और यहाँ ए नाइनटी है तो बीच में ए आएगा क्या? हाँ सर बीच में तो ए ही आएगा। बताओ समझ में आया क्या? हाँ सर आ गया। इधर देखो ये जो बीसी वाली साइड है ये एडी साइड के इक्वल थी क्या? हाँ सर इक्वल थी, तो यहाँ आगे डी लगा दूं क्या? हाँ सर लगा दो सर डी है। और देखो ये लास्ट में एंगल ओ तो ओ जो था ये दोनों का इक्वल था, तो इसके लास्ट में ओ है, इसका मतलब ये एंगल, तो इसके भी लास्ट में ओ एंगल लगाऊं तभी तो इक्वल होंगे। हाँ सर होंगे। तो इनकी हेल्प से आपको ये नेमिंग लिखनी होती है, यही इंपॉर्टेंट है कॉन्ग्रुएंसी के। अगर ये आपने गलत लिख दिया तो आप इनकी सीपीसीटी नहीं निकाल सकते हो इज्जत से। शो करने को कह रहा था सीडी जो है वो बाइसेक्ट कर रही हो ए बी को। ए बी को बाइसेक्ट करने का मतलब है ये वाली साइड, ये वाली साइड इक्वल होना चाहिए, यानी बी ओ। अब देखो इस साइड को देखो, B O equals to A O आ गया ना, कॉरस्पॉन्डिंग। देखो कॉरस्पॉन्डिंग तरीके से लिखा है, ऐसा थोड़ी लिखा है मैंने यहाँ से बीओ ले ली, यहाँ से आगे वाली दो साइड लेनी, पीछे का दो पेयर लिए तो यहाँ भी पीछे से दो लेंगे, समझ गए। ये हो जाए CPCT, corresponding pair of congruent triangle. अगर बीओ एओ इक्वल है, इसका मतलब क्या हुआ, it means CD bisect AB, ये हो गया हैंस प्रूफ्ड। क्लियर है आगे अच्छे से। ये हो गई exercise 7.1 question number 3 completed.